आप लोगों का आपके यूट्यूब चैनल में स्वागत है दोस्तों। तो दोस्तों एक और वैकेंसी निकल कर आई है स्पोर्ट्स कोटे में इंडियन एयरफोर्स की, जो कि ऑनलाइन आपको फॉर्म भरना है और trial date out and outstanding sport person की क्या रहेगी, पूरी चीज़ें हम आपको वीडियो में आज एक्सप्लेन कर देंगे। वीडियो के अंत तक आप बने रहें, ठीक है। तेरह फरवरी से कल से आपका स्टार्ट हो जाएगा ऑनलाइन फॉर्म और 22 फरवरी 2024 तक ही आपको भरना है फॉर्म। 11 मार्च से 13 मार्च ट्रायल होगी, जो आपकी गेम की होगी वो ट्रायल होगी 11 से 13 मार्च के बीच में, ठीक है। अग्निवीर स्पोर्ट कोटा है इनटेक 2024, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं गेम कौन कौन से हैं इसमें। ट्रायल डेट मैंने आपको बता दी है, 11 से 13 मार्च फिक्स है, मेल कैंडिडेट, ठीक है। तो इसमें जो दे रखा है online unmarried Indian male candidate only, females की वैकेंसी नहीं है, ध्यान दें आप, ओके। एथलेटिक्स की अगर हम बात करें, यहाँ पे 110 metre hurdle long jump, jump 100 200 metre javelin throw 3000 steeplechase pole vault hammer 5000 10000। उसके बाद हैंडबॉल, हैंडबॉल में लेफ्ट विंग पॉइंट गोलकीपर। उसके बाद बास्केटबॉल की centre point forward point point guard. Hockey में आपका फॉरवर्ड और डिफेंडर, ठीक है, हॉकी में फॉरवर्ड और डिफेंडर। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर हमारे पास जो गेम आता है निकल कर वो आता है बास्केटबॉल सेंटर फॉरवर्ड, ये हमने आपको बता दिया है बास्केटबॉल का, सॉरी। बॉक्सिंग की बात करते हैं, वेट कैटेगरी 90 प्लस के जी ये आपका रहेगा इसमें, आपका जो भी वेट कैटेगरी है उसके हिसाब से देख लेना। कबड्डी में right raider, left raider, allrounder, left defender, right defender, ये आपका रहेगा। क्रिकेट में आपका क्या रहेगा, medium fast bowler, top order batsman और ऑलराउंडर। लॉन टेनिस में आपका सिंगल और डबल रहेगा। उसके बाद साइकिल पोलो डिफेंडर और फॉरवर्ड रहेगा साइकिल पोलो में, और इसके इसमें सिंगल रहेगा आपका। साइकिलिंग इंडिविजुअल प्रोसूट्स रहेगा आपका। उसके बाद स्विमिंग ड्राइविंग में क्या रहेगा वो उसकी हम बात कर लेते हैं। उसमें आपका जो रहने वाला है वो आपका रहेगा बटरफ्लाई 100 मीटर, 200 मीटर, I am 200 metre, 400 metre back stroke और कई सारी चीज़ें हैं, फ्री स्टाइल, ये आप देख लेना। उसके बाद बास्केटबॉल में फॉरवर्ड और डिफेंडर दोनों रहेंगे। इसके बाद गोल्फो आपका जिम्नास्टिक ऑलराउंडर 6, इसके बाद वॉलीबॉल में सेटर और ब्लॉकर और यूनिवर्सल और अटैकर, ये चीज़ इनको चाहिएगी, ठीक है दोस्तों। उसके बाद हम बात कर लेते हैं वॉलीबॉल के बाद वाटर पोलो। तो वाटर पोलो गेम में क्या चाहिएगा, goalkeeper, allrounder, rounder, centre, full back और wrestling, Greco Romans, weight category, ये आप देख सकते हो। उसके बाद वेट लिफ्टिंग में अलग अलग कैटेगरी में है, इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, और वुशो, ठीक है दोस्तों। तो ये रहेगी आपकी वैकेंसी इसमें, इन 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 गेमों में आपकी जो है वैकेंसी रहेगी। उसके बाद अग्निवीर स्पोर्ट इनटेक 2024 में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपको इस वाली वेबसाइट पर जाकर करना है। ये वेबसाइट हमारे जो है वीडियो के नीचे भी मिल जाएगी, आप वहाँ से भी जो है लिंक पर जाकर जो है अपना फॉर्म भर सकते हो।
ठीक है दोस्तों, तो अब बात हम करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहेगा इसका। देखिए सबसे बड़ी बात है <clears throat> 27 जून से 27 दिसंबर 2006 के board date eligibility to apply, तो ये 2003 से 2006 के बीच के जो है कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। Selection trial upper age limit as date should be 21 year, ये ध्यान रखें। और इसके बाद जो इसमें जो चीज़ें रहने वाली है, जो इसमें अंदर की जो चीज़ें हैं वो भी हम आपको बताएँगे। उसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन की हम बात कर लेते हैं। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन में साइंस सब्जेक्ट में आपके tenth plus twelfth examination with mathematics, physics, English, education board reorganise by the centre state, minimum 50% marks in English, ये आपका होना चाहिए। उसके बाद 3 years diploma course in English. उसके बाद हम बात कर लेते हैं, यहाँ पर नीचे की साइड चलते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो रहेगा आ, पास रहेगा 3 year diploma course engineering, mechanical, electronics, automobile, computer science और technology, government reorganise polytechnic, 50% marks आपके होने चाहिए इंग्लिश और डिप्लोमा कोर्स में। इसके बाद और अगर ये नहीं है, pass 2 years course non vocational subject physics, mathematics, educational board, centre board, state board, इसमें आपका 50% मार्क्स होना चाहिए। इसके अलावा अदर देन साइंस सब्जेक्ट, ठीक है, उसके बाद अदर जो सब्जेक्ट हैं, एजुकेशन इंटरमीडिएट आपकी पास होनी चाहिए, 50% आपके मार्क्स होने चाहिए। अपग्रेड दो इंग्लिश में 50% मार्क्स ज़रूर होने चाहिए। और pass 2 year local for educational board centre, उसमें भी आपके 50% मार्क्स होने चाहिए। ठीक है दोस्तों, कुछ ये स्टेप है, आप एक बार ध्यान से पढ़ लेना। स्पोर्ट्स अचीवमेंट क्या रहेंगे, ठीक है, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है। स्पोर्ट अचीवमेंट जो रहेंगे आपके junior senior international competition reorganise by the International Olympic Federation से आपके मान्यता प्राप्त हो। उसके बाद पहले नंबर पे ये रहेगा, दूसरे नंबर पर आपका रहेगा minimum standard fifth place in the junior senior junior national competition represent the state union in territories senior national all India university SAI Khelo India games, ये आपका पैरा नंबर 1 में रहेगा। फिर उसके बाद हम बात कर लेते हैं आ, आपका इसमें हमारा आता है निकल कर in the team events individual junior और सीनियर होना चाहिए आपका। Sport federation all India inter university championship Khelo India national any sport discipline mention pair 1 में आपका रहेगा। उसके बाद हम बात करते हैं क्रिकेट की। तो क्रिकेट में क्या रहेगा, क्रिकेट वो तो टीम गेम था, तो टीम गेम का मैंने आपको बता दिया। और क्रिकेट का क्या है, candidate who have played the all India inter university BCCI trophy under 19 23 Ranji trophy Duleep trophy ये आपका खेले होने चाहिए। और sports certificate issue by the federation approve by the Indian Olympic Association से अप्रूव होना चाहिए। Khelo India National Science Association of Indian University certificate issue by the, ये आपका होना चाहिए। ये उनकी जो है वेबसाइट भी है। तो उसके बाद जो है इसमें मैंडेटरी हाइट जो रहेगी आपकी वो भी आप ध्यान रखें। जो हाइट आपकी रहेगी इसमें वो वन फिफ्टी सेंटीमीटर्स रहेगी। वेट आपका हाइट के अकॉर्डिंग देखा जाएगा। चेस्ट आपकी रहेगी इसमें seventy seven centimetre chest, hearing, dental, सारी चीज़ें आपकी जो है इसमें चेक <coughs> चेक होगी, आइस तक भी। तो ये चीज़ें ध्यान रखें। उसके बाद इसमें और क्या चीज़ें वो भी हम आपको दिखाने जा रहे हैं। अब इसकी बात करते हैं, इसमें डॉक्यूमेंट्स हमें क्या क्या चाहिए। तो डॉक्यूमेंट्स में हमारे लिए क्या चाहिए, ten copy unattested more than one month before the last date publication advertisement, passport size photograph front light background without head gear except six photograph to be, ये आपका रहेगा। फोटोग्राफ्स आपके इसमें रहेंगे। उसके बाद original and four self attested copy matriculation passing certificate required, name, date of birth, birth father's name और नेम वेरिफिकेशन। उसके बाद आपका रहेगा इसमें original and original and four self attested photocopy, matriculation marksheet, diploma in course English diploma course holder when the original for self study photocopy intermediate ये रहेगी। उसके बाद original self attested three year diploma रहेगा आपका सेमेस्टर का। उसके बाद ओरिजिनल your four photocopy ये रहेगी, आप थोड़ा इसको पढ़ भी लेना क्योंकि ओरिजिनल आपके फोर फोटोकॉपी रहेगी सर्टिफिकेट्स की, जो आपके सर्टिफिकेट्स होंगे, तो ये चीज़ें हैं। और सेल्फ अटेस्टेड अगर आपने N C C A B C certificate है तो वो भी आप एप्लीकेशन कर सकते हो। और कैरेक्टर सर्टिफिकेट भी आपका जो है इसमें रहेगा। और उसके बाद जो आपका इसमें रहने वाला है जैसे इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी वगैरह, इनमें भी आपका रहेगा। और दोस्तों ये चीज़ें थी मेन, मैंने आपको बता दी है। आपको फॉर्म ऑनलाइन भरना है, जो स्पोर्ट्स वाले हैं वही इस फॉर्म को भर सकते हैं और कोई इस फॉर्म को ना भरे। दोस्तों आपसे निवेदन है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।